Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo Kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट Sajid Tarar साहब, और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
रिपोर्ट आई है, आपके बहुत बड़े एक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने रिपोर्ट की जिसको मैं अपनी आंखों से भी देख के आया। उन्होंने कहा भाई यूएई के अंदर सबसे ज्यादा खैरात मांगने वाले पाकिस्तानी भाई हैं, सबसे ज्यादा। मेरे लिए शर्मिंदगी का बायस था। मेरा खुद एक पाकिस्तानी से इंटरेक्शन हुआ, बड़ा हैरानगी वाला था, क्योंकि मेरे साथ सरदार भाईजान थे, तो उन्होंने समझा शायद मैं भी इंडियन हूं, तो बड़ी खूबसूरती से आके उन्होंने वारदात डालने की कोशिश की सरदार भाईजान को। मैंने सरदार भाईजान से कहा, जो मेरे लिए हैरानगी की बात थी, कि पूरे दो तीन दिन में किसी ने अप्रोच नहीं किया कि कोई फ्रॉड की चीज कर लो। लेकिन पाकिस्तानी भाईजान थे, वो गर्मा गर्मी वो कह रहे हैं भी हाँ, बल्कि वो मेरे जो सरदार थे साथ, उन्होंने पूछा भी आप कहाँ से? तो उन्होंने कहा मैं पाकिस्तान से। हम, मैं बताता हूँ हुआ क्या, वाकया बड़ा सुनने वाला है। हम एक जगह पे एक, एक पार्क के अंदर टिकट लेके अंदर जाने की कोशिश कर रहे थे, तो भाईजान आए, किसी ने राब्ता नहीं किया, दो दिन किसी ने फ्रॉड लगाना का कोई ट्राई नहीं की। भाईजान आए वारदात डालने, कहते कहते जी आप टिकट ले रहे हैं, यहाँ से इतने के टिकट मिलेंगे, सस्ते टिकट मेरे से ले लें आप। हमने कहा भी क्यों आप, आपने ये खैराती इदारा क्यों खोल लिया? उन्होंने कहा जी मैंने किसी से उधारे पैसे लेने थे, उसने पैसे नहीं दिए, क्रेडिट कार्ड दे दिया, ये मैं क्रेडिट कार्ड पे आपको टिकट दस दस रियाल सस्ते ले देता हूँ। सरदार भाईजान ने पूछा आप कहाँ से? कहते जी मैं माशाल्लाह पाकिस्तान से। मैंने कहा बड़ी, उन्होंने कहा ये मेरे साथ पाकिस्तानी, तो घबरा गए भाईजान। फिर उन्होंने कहा भी, मैंने पूछा, मैंने कहा आप कहाँ से हैं? उन्होंने अपना डिस्ट्रिक्ट बताया, तो मैं शर्मिंदा था कुछ क्या, मैंने कहा यार देखो सरदार भाईजान सोच रहे होंगे कि तीन दिन हम यहाँ रहे, किसी ने अप्रोच नहीं किया को फ्रॉड लगाने के लिए, एक ही आए हैं और वो पाकिस्तानी भाईजान है। आज जब मुझे ये पता चला है कि यूएई के अंदर मांगने वाले अस्सी परसेंट लोग जो हैं वो पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान एम्बेसी को पता है, उन्होंने डिस्ट्रिक्ट भी अनाउंस कर दिए कि फलां फलां डिस्ट्रिक्ट से ये आ रहे हैं। चल
खुद लेके जा रहे हैं ये,
बस पता। देखिए मैं आज दुख के साथ कहूंगा, मैं बड़ी दफा सऊदी अरेबिया गया हूं, वहां भी खैरात मांगने वाले जब भी आप चाहे मस्जिद नबवी से निकले, हर दरवाजे के सामने खड़े हैं, दस दस पंद्रह पंद्रह खैरात मांगने, अंदर भी खड़े मांग रहे हैं।
वैसी।
आप, आपको दुआ, आप अंदर नमाज नहीं पढ़ सकते, आपके पीछे पड़ जाते हैं। हरम शरीफ मक्का में जाए वहां भी यही हालत। मैंने कई दफा उनको, मुझे उन्होंने कहा जी मेरा पासपोर्ट गुम गया, मेरे बच्चे मर गए, भूखे मर गए, मैं दे दे। मैंने उनको कई दफा, यार मैं तो खुद यहां मांगने आया हूं, वहां से मांगो यार, कुछ शर्म करो।
लेकिन देखें बस हमारा ये कारोबार है, सारा कंट्री मांग रहा है कोई दुनिया से
सर लीडर भी यही कर रहे हैं सर, सब यही कर रहे हैं तो फिर आम पब्लिक को क्या कहा जाए? लेकिन नवाज़ शरीफ साहब वापस जा रहे हैं।
भाई नहीं काम बना ना, देखिए आए थे जो ख्वाब वो कहते हैं, वो क्या कहते हैं हर हर ख्वाहिश पे दम निकले तो पर नहीं अब इसमें कुछ बचा फिर क्या करें? आज उन्होंने जाती अफसोस का इजहार किया, भाई उन्होंने कहा आईएमएफ आएगा, बिल बनाएंगे, बिजली बढ़ेगी, ये तो कौम मर जाएगी, तो मैं तो ये देख नहीं सकता भी अपनी आंखों से। कहीं किसी ने कहा आप काली ऐनकें पहन ली, उन्होंने कहा नहीं, मैं लंदन वापस जाऊं, मेरे अपार्टमेंट है वहां पे, मौसम अच्छा है, यहाँ वाक अच्छी नहीं है, गर्दा बहुत है, खाने में भी अच्छी चीजें नहीं है, तो हम भाई जहां से आए थे, हम जहां के रिहायशी हैं, हम वहीं रहे। तो ब्रिटिश लोग हैं भाई वापस चले गए, जहां जहां से ब्रिटिश आते हैं वहीं वापस चले गए, चले ठीक।
तो सर बस बेटों के केस खत्म करवाने थे, दोनों बेटे आए वो भी केस खत्म हो गए।
हाँ, वो खत्म करो और बस यही है, और क्या। बच्ची को हेलीकॉप्टर ले दिया उन्होंने कहा आप उसमें घुमा करें, तो बस यही है, चल रहा है, चलता रहेगा जब तक ढाई सौ मिलियन लोग जब तक मरेंगे नहीं, खत्म नहीं होंगे ये पच्चीस करोड़ लोग, तब तक तो भी कारोबार चलता रहेगा, ज्यादा नहीं कुछ ना कुछ तो चलेगा। आठ बिलियन डॉलर थोड़ी रकम नहीं होती, बड़े घर बनेंगे लंदन में, बड़ी प्रॉपर्टी आएगी दुबई में, गुर्दे आप देंगे Arzoo Kazmi मैडम, आपके गुर्दे जो है इसी काम आएंगे और कहां जाएंगे? वो कहते
मगर सर सुधरेंगे नहीं हम, मतलब हमने कुछ सीखना नहीं है ना अपने पड़ोसियों से ना किसी और से।
नहीं छिहत्तर साल देखें आप, बड़ी मेहनत से इस जगह पे पहुंचे, अब यहां से चेंज किस तरह होंगे? अब आप आपको देखें, मैंने देख आप देख रहे हैं, अब तो आप भारत की तरफ मुंह भी नहीं करते ना। मेरे जैसे लोग तो कहते हैं देखो तरक्की कर, किस तरह तरक्की करे, आप मुंह दूसरी तरफ कर लेते हैं तरक्की की बात करें। उसी वक्त जब मेरे जैसा बंदा को बात करता है यार इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की तरफ देखो, साथ ही वो एक ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट हो जाता आ जाता है, वो कहता है नहीं भाई हम तो हम तो जिहाद करेंगे। फौरन ही पीछे से आ जाता है।
मगर सर हमने भारत को सर हमने भारत के साथ जो कुछ किया है, जितने धोखे और जितने अटैक्स उनके ऊपर करवाए हैं और किए हैं, उसके बाद क्या भारत हमसे बात करना मुझे तो नहीं लगता पसंद करेगा।
देखिए भारत बात देखिए, लेकिन एश्योरेंस देनी होगी आपको, आपको कुछ ना कुछ बताना होगा कि now we serious है। पता नहीं वो किस तरह बता पाते हैं, आपकी ख्वाहिश भी है या नहीं है। आप मुझे अभी तक तो डाउटफुल हूं मैं, लेकिन आप इसके बगैर बच नहीं पाएंगे। आप इन्फ्लेशन और लेकिन इन्फ्लेशन भी कंट्रोल तो तब की जाएगी ना जब आप नेशनलिस्ट होंगे, जब आप सोचेंगे पाकिस्तान बचाना है। अभी तक तो मुझे पाकिस्तान के अंदर से आवाज नहीं लग रही, तो किसी की आवाज नहीं आ रही कि हमने पाकिस्तान बचाना है। अभी तो अभी तक तो आप यही कहते हैं कि हम इसको जला के खाक कर देंगे और हम लंदन शिफ्ट हो जाएंगे। तो अभी तक तो यही।
हालाँकि वो मीटिंग्स वगैरह को भी चेयर कर रहे थे नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर वो भी एतराज़ हुआ है।
एतराज बिल्कुल एतराज हुआ कि उनकी तो पोजीशन ही नहीं है, लेकिन इसका पाकिस्तान के अंदर रवाज मौजूद है। पहले जरदारी साहब बैठते थे तो ट्रेनिंग के लिए अपने बिलावल भुट्टो भाईजान को बिठा लेते थे साथ, ये रवाज। यहाँ पे यहाँ मजे की बात बताऊं आपको, किसी को पूछने वाला जो कोई नहीं। नवाज शरीफ साहब यूनाइटेड नेशंस में अंदर अंदर असेंबली के अंदर अपनी धोती को लेकर आ गए थे, देखो बेटा ये क्या है, ये कौन है, देखे जरा। जिस तरह चिड़िया घर में बच्चे ले जाते हैं ना जू के अंदर, देखो ये जानवर बैठे हैं यार, कुछ यार प्रोटोकॉल है, कुछ देखो यार, कुछ ज्यादती है यार, लेकिन कौन है पूछने वाला भाई? वो कहते हैं कहते मुल्क हमारा है, कौन है यार, किसको कौन पूछे।
सर आईएमएफ के ज़रिए कितने दिन चल पाएँगे ये इसलिए कि अभी तो बड़ी खुशियाँ मनाई जा रही हैं, मुबारकबादें दी जा रही हैं, सब कह रहे हैं जी हालात ठीक होने जा रहे हैं।
आईएमएफ के पैसे पाकिस्तान पहुंचेंगे तो आपका कुछ होगा ना भाई। आईएमएफ के पैसे तो दुबई लंदन से आगे नहीं जाएंगे, तो आपको क्यों क्यों उसकी उम्मीद लग गई है कि वो आप उसके बिलों की देने की तैयारी करें आरजू आप। वो तो पैसे तो सिर्फ लंदन और दुबई की प्रॉपर्टियां हैं, बच्चे बैठे हैं यार, इनकी ट्यूशन फीसें कौन देगा? गर्मियां आ रही हैं, उन्होंने कपड़े लेने हैं, बच्चियों ने सूट लेने हैं अपने, तो आपके आप किस चक्कर में पड़ गए कि आप आठ बिलियन आपको दिया जाएगा? जो पिछला आपने पचासी बिलियन लिया वो कहां गया? आपके कर्जे पचासी बिलियन डॉलर के हैं इस वक्त।
तो सर ये इतने बड़े-बड़े आईटी पार्क्स बना रहे हैं, अनाउंस कर रहे हैं हम आईटी पार्क बना देंगे, लाहौर में बना देंगे, इस्लामाबाद में बना देंगे, तो एनर्जी सेक्टर पे तो काम करते नहीं, वो आईटी पार्क चलेंगे कैसे?
कहां बन गए वो पार्क अपने भतीजों को ठेके दिए, पैसे वहां से भी तो खाने हैं ना, ठेके भी तो रिश्तेदारों को देने होते हैं। वो आठ बिलियन में से दो तीन बिलियन भेजेंगे, वो ठेकों के जरिए बाहर निकाल लेंगे। ये वारदात है सारी। आरजू इन चीजों से खुश ना हुआ करें प्लीज, आप इस तरह किया करें, मेहनत किया करें, क्योंकि गुर्दे आपके जो है उनके मालिक तो लंदन में बैठे हैं, आपके गुर्दे ट्रेड हो चुके हैं।
सर शुक्र है पहले तो आप मुझे मुर्गी और बकरी लेने को कह रहे थे, वो तो वो तो नहीं ले रही मैं, उधर से तो बेहतर हो गया।
देखिए दो चीज पाकिस्तान के अंदर मेरे ख्याल मेरे ख्याल के अंदर आपको लकड़ियां और कोई थोड़ा बहुत आटा और थोड़ा कॉर्न, इस तरह की चीजें आपको जमा रखनी चाहिए। गुड़ ले लें तो बहुत अच्छा, चीनी तो मिलेगी नहीं, कि कोई पता नहीं किसी किस्म के सरकमस्टांसेस में आपको सरवाइव करना पड़ जाए, दो चार महीने बिजली के बगैर, दो चार महीने पानी के बगैर, पानी वगैरह भर के रखा करें।
लेकिन सर जाते-जाते ये ज़रूर है कि अ, एमबीएस से मुलाकात की है मोहम्मद बिन सलमान से आर्मी चीफ ने, तो वो भी कुछ अ, उसी से रिलेटेड होगा, कुछ माँगने-वाँगने के लिए गए होंगे या कोई और बात हो सकती है।
अल्लाह के नाम पे भाई कुछ भी मिल जाए तो क्या फर्क। रमजान तो बहुत महीना है ना भाई, बहुत लोग खैरात वगैरह दान वगैरह देते हैं, खैरात का महीना है। चलें देखें देखें हम कभी हम आप मुझे आरजू ये बताएं, हम कभी किसी से मिले हैं बगैर पैसे मांगने की गरज से?
बिल्कुल, जी।
आपने सोचा कभी कि हम किसी कंट्री में हम चले जाएं बगैर पैसे मांगने के लिए?
हुँ।
किसी कॉन्फ्रेंस में, किसी समिट में चले जाएं जिसमें हमारी ये जिसमें हमारा पैसा मांगना हमारी ऑब्जेक्टिव ना हो, कभी सोचा आप?
हम्म। नहीं, कभी भी नहीं।
तो फिर देखें ना ये फिर फिर उस फिर मेरे जैसे बंदे को खैर बात करते हुए शर्म आनी चाहिए कि दुबई यूएई के अंदर सब खैरात मांगने वाले पाकिस्तानी। मुझे तो मैं शर्म नहीं आनी चाहिए।
बिल्कुल ऐसा ही है।
चले लेकिन आज इसमें इसमें देखें, बचाने के लिए कोई पाकिस्तानी चाहिए, लेकिन आप अपने हुक्मरान और रूलर और आप आपके ऊपर जो है वो सारे ब्रिटेन ले आते हैं आप, ब्रिटिश और अमेरिकन।
देखते हैं सर ये क्या कर जी।
कभी कैबिनेट देखी थी मेरे मुर्शिद पाक की कैबिनेट कहां से आई थी? सारी ब्रिटिश और अमेरिकन थी। पता नहीं आपको लोकल पाकिस्तानी मिलते ही कोई नहीं है, क्या वजह है?
मगर सर इस तरह से तो फिर जो नजम सेठी साहब ने कहा था कि नवाज शरीफ साहब कुछ दिनों में चले जाएंगे, उसके बाद शहबाज शरीफ से मुश्किल फैसले कराए जाएंगे और दो ढाई साल बाद जो है वो जरदारी साहब अपनी सपोर्ट हटा के अपने बेटे को ले आएंगे प्राइम मिनिस्टर, तो इसका तो मतलब है उसी तरीके की तरफ जा रहे हैं ये लोग, क्योंकि सबसे पहले नवाज शरीफ नहीं निकलना था।
देखें नहीं, नजम सेठी नजम सेठी साहब ने और कई और जो लोग थे उन्होंने कहा यही था कि आपने नोट नहीं किया होगा कि जितने नवाज शरीफ कैंप के लोग थे उनको सबको साइडलाइन लगाया गया है, उनको कैबिनेट में जगह नहीं दी गई। उसके पीछे दो वजूहात, कुछ के कुछ के कुछ की एक वजह यह थी कि शहबाज शरीफ साहब को रिजर्वेशन थी कि ये लोगों के साथ मैं नहीं चल पाऊंगा। उनकी रिजर्वेशन में यह था कि ये लोग कई एस्टेब्लिशमेंट की गुड बुक्स में नहीं है, एक वजह ये थी। दूसरी वजह यह थी कि ये एक्सक्यूज रखना चाहते थे कि इसमें नवाज शरीफ फेल नहीं हुआ, शहबाज शरीफ फेल हुआ है, प्लीज नवाज शरीफ साहब को एक चांस और दिया जाए। ये भी एक वारदात, हर वारदात के पीछे दो वारदातें हैं, एक अकेली वारदात नहीं है। माइंड बहुत तेज है, माइंड मेहनत या पाकिस्तान की तरक्की में नहीं चलता। अगर चले तो आप आज अमेरिका से आगे निकल जाएं, आप चंद्रयान को बीट कर जाएं अगर दिमाग पॉजिटिव चले, लेकिन चलता नेगेटिव है, चलता नेगेटिव है।
बिल्कुल।
आप कहते हैं जल्दी से जल्दी लंदन में प्लाजे बन जाएं, दुबई में महल बन जाए तो क्या मजा आ जाए, लेकिन उसको शॉर्टकट में लेना है। आप जितने इंटेलिजेंट हैं, आपकी इंटेलिजेंस पॉजिटिव चले तो यकीन करें आप दुनिया पे कब्जा कर जाए। लेकिन ये कि देखिए खुदा ने सीक्रेट रख दिया, उन्होंने चलाना नेगेटिव है, चलना
यही देख लें सर, हर बार किसी ना किसी को बेवकूफ बना के पैसे तो ले ही आते हैं, इतना दिमाग तो चलता है इनका।
दलेरी, बड़ी दलेरी। आपने अमेरिका को बहुत बेवकूफ बनाया अफगानिस्तान पे, अब फिर दोबारा दोबारा बनाएंगे आप ताइवान पे।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और उनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में बल्कि पाकिस्तान के हालात और पाकिस्तानियों का जो भिखारी माइंडसेट है वो भी आपको एक्सप्लेन किया। और Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब ने बात बिल्कुल सही की, जब बात आती है तरक्की की तो पाकिस्तान वहां से मुंह फेर लेता है, क्योंकि तरक्की, दिमाग और कामयाबी का पाकिस्तान से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। और एक बात Arzoo Kazmi जी ने बिल्कुल सही कही, जितने पाकिस्तान ने भारत को धोखे दिए, अब भारत और भारतीय पाकिस्तानियों से बात करना बिल्कुल पसंद नहीं करते, ना कभी करेंगे। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।